Hello friends, welcome back to my channel. आज हम CTET दिसंबर 2018 का प्रीवियस ईयर evs का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो पहला क्वेश्चन देखिए, भारत में बिहार के सापेक्ष जम्मू एंड कश्मीर और गोवा की स्थिति क्या है? तो अगर आप मैप बनाते हैं तो आपको पता है कि अगर बिहार यहाँ पर है तो जम्मू कश्मीर आपका उत्तर पश्चिम में होगा और गोवा आपका दक्षिण पश्चिम में होगा। तो इसका राइट ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या होगा। वाष्पीकरण की प्रक्रिया निम्नलिखित में से किस स्थिति में सबसे धीमी होगी? तो वाष्पीकरण की प्रक्रिया सबसे धीमी तब होगी जब सतह क्षेत्र और तापमान दोनों में कमी होगी, तभी आपकी वाष्पीकरण की प्रक्रिया धीमी होगी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थर्ड, स्थानों, दूरियों और दिशाओं के सापेक्ष स्थिति को समझने की क्षमता। स्थान दूरी वगैरह हम कहाँ पर देते हैं, देखते हैं, मैप में देखते हैं। तो इसके लिए मैपिंग स्किल आपकी अच्छी होनी चाहिए जब जब आप इन सारी चीज़ों को समझ सकेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्थ, किस राष्ट्रीय पाठ्यचर्या फ्रेमवर्क एनसीएफ ने प्राथमिक स्तर पर एक एकीकृत पाठ्यचर्या क्षेत्र के रूप में पढ़ाए जाने के लिए पर्यावरण अध्ययन की सिफारिश की थी? तो एनसीएफ 2000 हमारा जो है उसने कहा था कि प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण को पढ़ाया जाना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फाइव, भारत में किस क्षेत्र में स्थानांतरित खेती करने का रिवाज है? तो आपको पता है स्थानांतरित खेती कहाँ पर की जाती है, आपके नॉर्थर्न ईस्टर्न रीजन में, यानी कि उत्तर पूर्वी क्षेत्र में, जो मेघालय मणिपुर इस साइड में पड़ता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्थानांतरित खेती करके भी लिखकर आ सकता है और झूम खेती करके भी लिखकर आ सकता है। इसके अलग अलग जगह पर अलग अलग नामों से इसको बुलाया जाता है। ओके, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए क्या है, नदी बांधों से उत्पन्न जल विद्युत के लिए निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य नहीं है? तो बांध टिकाऊ विकास को प्रोत्साहित करते हैं, ये आपका कथन जो है वो सत्य नहीं है कि बांध एक बिल्कुल टिकाऊ नहीं होते हैं। ठीक है, बांध एवं जलाशयों के निर्माण के कारण होने वाले अधिकांश प्रभाव दीर्घकालिक रूप से प्रकट होते हैं, बाद में पता चलता है कि इनसे क्या हमें ज़्यादा लाभ मिल रहा है, क्या नुकसान हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैसेस हैं? आपको पता है ग्रीन हाउस गैसेस कौन सी होती हैं, यहाँ पर एक्सप्लेनेशन देख लीजिए। कार्बन डाइऑक्साइड, जलवाष्प, मीथेन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, नाइट्रस ऑक्साइड, ozone, ये आपकी ग्रीन हाउसेस गैसेस होती हैं। तो यहाँ पर सभी लिखा हुआ है, यहाँ पे उपर्युक्त सभी, इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा राइट, उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में ठंडे रेगिस्तान मानसून से प्रभावित क्यों नहीं होते? ठंडे रेगिस्तान आपको पता है हिमालय की वृष्टि छाया में आते हैं, हिमालय पड़ जाने की वजह से वहाँ पर मानसून जो होता है वो अच्छे से नहीं बरस पाता है। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ठंडे रेगिस्तान हिमालय की वृष्टि छाया में होते हैं, इसीलिए वो मानसून से प्रभावित नहीं होते हैं। क्वेश्चन नाइन देखिए क्या है आपका, ताजमहल के पीले होने के लिए निम्नलिखित में से कौन जिम्मेदार है? तो सभी को पता है सल्फर डाइऑक्साइड, ये ताजमहल के पीले होने का आ, कारण है। वर्षा होने पर ये गैस जल के साथ में मिलकर अम्ल वर्षा के रूप में धरती पर गिरती है, जिसके कारण ताजमहल का रंग पीला होता जा रहा है।
अम्ल वर्षा में सल्फर डाइऑक्साइड की मात्रा ज़्यादा होती है। गोलकोंडा किला किसने बनवाया? इस तरह के क्वेश्चंस कभी-कभी आ जाते हैं, आपको एक बार पढ़कर जाना है, प्रीवियस ईयर तो देखकर ही जाना है, ठीक है। तो काकतीय राजवंश जो है उसने गोलकोंडा का किला बनवाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसका ज़्यादा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको समझ लीजिए बस। इलेवन क्वेश्चन है, फिफ्टीन ग्राम एम एल घनत्व और तीन एम एल आयतन वाले किसी वस्तु का द्रव्यमान क्या होगा? तो घनत्व बराबर क्या होता है? द्रव्यमान बटे आयतन, द्रव्यमान बराबर आयतन इंटू घनत्व। तो पंद्रह इंटू तीन, पंद्रह तीन कितना होता है? फोर्टी फाइव, पैंतालीस ग्राम, ठीक है। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Forty five gram. Twelve question देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी अदिश राशि, अदिश राशि कौन सी होती है? जो दिशा रहित हो, जिसमें दिशा ना हो, ठीक है। तो वो आपकी क्या है? द्रव्यमान। एक्सप्लेनेशन इसका देख लीजिए, जिन राशियों में मात्रा और दिशा दोनों होती है वे सदिश राशि कहलाती हैं। जैसे वेग है, बल है, संवेग है, किसी भी चीज़ को हम बल लगा के उसकी दिशा को परिवर्तित कर सकते हैं, ठीक है, तो वो सदिश राशि हो गई। और जिन राशियों में केवल परिणाम परिमाण होता है, दिशा नहीं होती है, वह अदिश राशियाँ कहलाती हैं। जैसे चाल है, द्रव्यमान है, दूरी है, इनमें दिशा नहीं होती, ना ही हम इनकी बदल सकते हैं, दिशा होती नहीं है, ठीक है। तो इसका द्रव्यमान ऑप्शन राइट होगा। थर्टीन क्वेश्चन देखिए, ऐसी वस्तु जिसमें कोई प्रकाश किरण गुजर नहीं सकती कहलाती है, तो अपारदर्शी, उससे कोई अपारदर्शी आप समझ सकते हैं ना कि उससे कोई भी जो किरण है वो आर पार आस नहीं निकल सकती है, ठीक है। जैसे कि कागज़ हो गया आपका, ठीक है, जैसे दीवार हो गई, सॉरी, जैसे दीवार हो गई वो आपकी अपारदर्शी होगी, आप अगर यहाँ से एक लाइट करेंगे तो वो दीवार के पार नहीं जा सकती है, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट देखते हैं, पृथ्वी की सतह पर किसी वस्तु का भार क्या होगा जिसका द्रव्यमान चंद्रमा की सतह पर टेन के जी है। तो इसका जो ऑप्शन इन्होंने दिए थे वो सही नहीं थे, तो आप इसका एक्सप्लेनेशन यहाँ पर देख सकते हैं कि M M E M M is equal to ten K G into M E. इसका राइट ऑप्शन आप देख लीजिए नाइन्टी एट पॉइंट वन होता है। इस तरह के क्वेश्चंस कम ही आते हैं, ठीक है, दिशा वाले ज़्यादा आते हैं, मैप से रिलेटेड क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, उनकी प्रैक्टिस आप अच्छे से कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फिफ्टीन, एक विलय का विघटन दर पर निर्भर करता है। एक विलय जो है वो किस विघटन दर पर निर्भर करता है? तो सरफेस क्षेत्र, ठीक है, किसी विलय की विघटन दर उसके सतह क्षेत्र पर निर्भर करती है, ठीक है। सिक्सटीन क्वेश्चन देखिए, सुषमा चाहती है कि उसके छात्रों को पेड़ों के संरक्षण के लिए संवेदनशील बनाया जाए, निम्नलिखित में से कौन सी ऐसा करने की सबसे उपयुक्त रणनीति है? तो इसके लिए हम बच्चे से कहेंगे कि वो एक पौधे को अपनाए और उसका पोषण करे, ठीक है। तो इसके लिए राइट ऑप्शन क्या होगा कि बच्चा जब कोई एक पेड़ को अपनाएगा और उसका पालन पोषण करेगा, खाद डालेगा, पानी डालेगा, तो वो सम, उसको अच्छे से संवेदनशील हो जाएगा उसके प्रति। तो इसका राइट ऑप्शन डी होगा। सेवनटीन देखिए क्या है, अभय ने अपने छात्रों से उन बीमारियों पर समूहों में एक सर्वेक्षण करने के लिए कहा जिनसे उनके पड़ोस के लोग पीड़ित थे। पाठ्यपुस्तक में सर्वेक्षण का उल्लेख नहीं किया गया। इस शिक्षण अधिगम की रणनीति में निम्न के लिए कौन सा विकल्प प्रासंगिक नहीं है पूछा है, ये याद रखिएगा। इस समुदाय को उन बीमारियों को समझने में मदद मिली जिनसे वे पीड़ित थे, तो ये जो है वो प्रासंगिक नहीं है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है आपका। आपातकालीन परिस्थितियों के बारे में बात करने के लिए प्रिया ने बच्चों के अनुभव पूछे जब उन्हें अपनी जब उन्हें कभी आपात स्थिति का सामना करना पड़ा। बच्चों ने आग, बिजली के झटके, सड़क दुर्घटनाओं के साथ अपने अनुभव सुनाए। उन्होंने प्रश्न पूछे, उनकी मौजूदा समझ का आकलन किया और समाचार पत्रों में से सड़क सुरक्षा विज्ञापनों जैसे संसाधनों का उपयोग करके सुरक्षा पहलुओं पर चर्चा की और क्रमशः आग और बिजली के झटके पर सुरक्षा दिशा निर्देशों पर चर्चा के लिए एलपीजी और इलेक्ट्रिक बिल का इस्तेमाल किया। प्रिया द्वारा अपनाए गए सबसे उपयुक्त दृष्टि के दृष्टिकोण कौन से हैं? तो इसके लिए अन्वेषण ये सबसे ज़्यादा उपयुक्त दृष्टिकोण है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आप इसका एक्सप्लेनेशन भी समझ सकते हैं। प्रिया ने आपातकालीन घटनाओं के प्रति बच्चों के अनुभव करने के साथ ही उन्हें ऐसी परिस्थितियों से निपटने और सावधानी बरतने हेतु, जैसे कि सड़क सुरक्षा, आग, बिजली झटकों, अन्य ऐसी परिस्थितियों के प्रति उठाए जाने वाले कदमों को बताने हेतु विभिन्न माध्यमों का सहारा लिया, ठीक है। तो ये कौन सी विधि कहलाती है? अन्वेषण दृष्टिकोण। 19 क्वेश्चन देखिए क्या है। समुदाय एक महत्वपूर्ण शिक्षण और अधिगम संसाधन है। क्यों? क्योंकि यह वास्तविक परिस्थिति में सीखने का अवसर प्रदान करता है, ठीक है। समुदाय जो आपके आसपास के लोग हैं, कम्युनिटी है, उसको कहते हैं। तो ये वास्तविक परिस्थिति से सीखने का अवसर प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 20। evs शिक्षण अधिगम में कक्षा में प्राप्त अधिगम को विद्यालय से बाहर के जीवन से जोड़ने और इसे समृद्ध करने का तात्पर्य क्या है? इसका तात्पर्य क्या है? पाठ्यपुस्तकों से बाहर जाना, कि जब आप कक्षा से बाहर निकलेंगे, बाहर के एनवायरनमेंट से बच्चों को कुछ सिखाएंगे, तो यानी कि आप पाठ्य पुस्तकों से बाहर जा रहे हैं, ठीक है। 21 क्वेश्चन देखिए क्या है। कक्षा 3 के छात्रों को रमा ने सिखाया कि पिता, माँ और उनके बच्चे एकल परिवार का गठन करते हैं और यदि दादा दादी एवं अन्य रिश्तेदार साथ रहते हैं तो ये एक विस्तारित परिवार है। आप इस बारे में क्या सोचते हैं? यह शिक्षण अधिगम दृष्टिकोण समावेशी नहीं है, ठीक है। इसका क्या हो गया? शिक्षण अधिगम दृष्टिकोण समावेशी नहीं है। इसका एक्सप्लेनेशन आप देख लीजिए क्या है। रमा द्वारा कक्षा 3 के छात्रों पश्चात ही छात्रों के परिवार के स्वरूप के बारे में पहले रिश्तों को अच्छे से डिफाइन करना चाहिए बच्चों के, उसके बाद में छात्रों को परिवार के स्वरूप के बारे में बताना चाहिए, मतलब डायरेक्ट उनको नहीं बताना चाहिए, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी evs कक्षा में गतिविधि या गतिविधियाँ हैं? तो चित्र खींचना, फील्ड भ्रमण, श्यामपट्ट का उपयोग, तो ये सभी गतिविधियाँ आपकी evs के लिए इम्पॉर्टेंट है। 23 देखते हैं क्या है आपका क्वेश्चन। 23 है, पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम बच्चों की समग्र शिक्षा का कारण बन सकता है यदि यह है एकीकृत, समावेशी या विषयगत या उपर्युक्त सभी। तो सभी तरह से आपको बच्चे को समझाना है, चाहे वो जटिल प्रक्रिया हो, एकीकृत हो, समावेशी हो या विषयगत हो, ताकि बच्चा अच्छी तरह से हर तरह से उस evs को समझ सके। ठीक है, 24 क्वेश्चन आपका क्या है, evs पाठ्यपुस्तकों में सपेरों पर एक अध्याय है। इसका उद्देश्य बच्चों को जागरूक करना है और संवेदनशील बनाना है। सपेरे संवेदनशील बनाना है। अब देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन आपका राइट है कि सपेरे बच्चों को नुकसान नहीं पहुंचाएं, उन्हें अपनी आजीविका से वंचित करने से पहले विकल्पों को प्रदान करने की आवश्यकता है। ठीक है, इसका राइट ऑप्शन आपका सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विद्यालय में मिड डे मील के समय के लिए कौन सा सबसे प्रासंगिक है? मिड डे मील का समय कब होना चाहिए? ये evs शिक्षण अधिगम के लिए एक अच्छा शिक्षण अधिगम का अवसर है। ठीक है, ये आपका सबसे प्रासंगिक ऑप्शन है इसमें। अब नेक्स्ट देखते हैं 26 क्या है, पर्यावरण अध्ययन के संदर्भ में बोझ के बिना सीखना क्या बताता है? बोझ के बिना सीखना यानी कि अबोध का भार कम करने की ज़रूरत है। ओके, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 25, evs कक्षा में समूह में सीखने का क्या उद्देश्य है? समूह में सीखने का मतलब क्या हो गया? सहयोग के मूल्यों को लागू करने और एक साथ काम करने के लिए प्रत्येक बच्चे को सक्रिय रूप से भाग लेने और सीखने में सक्षम बनाना। ग्रुप लर्निंग बहुत ज़रूरी होती है, बच्चे को ग्रुप लर्निंग से कई सारी एक्टिविटीज़ कराई जाती हैं और बच्चा अच्छे से समझ सकता है। एक दूसरे की हेल्प लेना उसको सीख मत एक दूसरे की हेल्प लेना भी बच्चा वहीं पर सीखता है। ठीक है, तो 28 देखते हैं क्वेश्चन यहाँ पर, बी ए एल ए बाला का पूरा रूप क्या है? इस तरह के फुल फॉर्म्स भी पूछते हैं, evs में ही नहीं CDP वगैरह में भी फुल फॉर्म्स पूछ ली जाती हैं। तो बाला के लिए क्या हो गया? बिल्डिंग एज लर्निंग एड। ठीक है, अधिगम सहायक के रूप में बिल्डिंग, तो इसमें जो एक्सप्लेनेशन है वो समझ लीजिए। इसमें विशेष ज़रूरतों वाले बच्चों के लिए गतिविधि आधारित शिक्षण और बाल मित्रता और समावेशी शिक्षा के विचारों को शामिल किया जाता है। बाला का उद्देश्य बाल विकास के माध्यम से शिक्षा में गुणात्मक सुधार लाना, विद्यालय में बुनियादी ढांचे में सीखने और मनोरंजन पर आधारित भौतिक वातावरण का निर्माण करना। ठीक है, कि जो बिल्डिंग है उसको भी, स्कूल की बिल्डिंग को भी आप लर्निंग एड की तरह काम में ला सकते हैं। उसको आप पेंटिंग करा दीजिए, इंडिया का मैप बना दीजिए, फ्रूट्स बना दीजिए, अक्षर बना दीजिए, तो बच्चे क्या करेंगे, उनसे ही सीखेंगे क्योंकि वो चीज़ें उनके सामने हमेशा बनी रहेंगी। ठीक है, तो 29 क्वेश्चन देखिए क्या है, वैकल्पिक ढांचे का क्या अर्थ है? वैकल्पिक ढांचे का मतलब क्या हो गया? विचार जो अवधारणाएं जो औपचारिक रूप से स्वीकृत स्पष्टीकरण से अलग हैं, ठीक है, ये आपका वैकल्पिक ढांचे का मतलब हो गया। यहाँ पर इसका एक्सप्लेनेशन देख लीजिए। वैकल्पिक फ्रेमवर्क का अर्थ है वे विचार जो अवधारणाओं के औपचारिक रूप से स्वीकृत स्पष्टीकरण से अलग हैं, ये प्रचलित सिद्धांतों या मान्यताओं से अलग सृजनात्मकता को प्रोत्साहित करते हैं। थर्टी क्वेश्चन देखिए, लास्ट है ये आपका, महिलाएं पुरुषों की तुलना में कमज़ोर हैं, ये क्या है? ये एक रूढ़िबद्ध है, स्टीरियोटाइप है, ठीक है, रूढ़िबद्ध धारणा है। महिलाएं पुरुषों की तुलना में कमज़ोर होती हैं, ये एक रूढ़िबद्ध धारणा है। वर्तमान समाज में ये धारणाएं ध्वस्त हो रही हैं क्योंकि आज महिलाओं की उपस्थिति किसी भी क्षेत्र में पुरुषों के वर्चस्व, वर्चस्व को टक्कर दे रही हैं। ओके, तो ये आपका पूरा पेपर 2018 का सॉल्व हो चुका है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe ज़रूर करें। Thank you so much.